स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल पर। आज हम लोग बात करने वाले हैं SCERT की pathanabhiyan यानी readingcampaign gatividhipatra यानी कि activity sheet की कार्य पत्रिका संख्या जो आपकी 15 है उसके बारे में बात करेंगे। ये Kaksha 6 की है और आज की डेट क्या, आज की डेट है 3/2/2022 है। यहाँ पर आपको अपना नेम, यहाँ अपनी टीचर का नेम लिखना है। और इसको प्रारंभ करने से पहले बता दूँ कि आप सभी डेली और वीकली बहुत सारे प्राइसेस को हमारे चैनल पर जीत सकते हो। बस उसके लिए आपको करना क्या होता है, वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब, फुल वीडियो को वॉच करके कमेंट करना होता है और इसके लिंक को अपने फ्रेंड्स के बीच में शेयर करना होता है। अगर आप ऐसा करते हो तो आपको पता है कितने प्राइस जीत सकते हो आप। 4 प्राइजेस को हमारे यहाँ जीत सकते हो। पहले जिनकी संख्या 3 हुआ करती थी, अब बढ़ा दिया है। और चलिए देखते हैं इसमें क्या दिया गया है। लेंगे, चलिए देखते हैं इसमें क्या कहा गया है। इसमें दिया गया है, प्यारे बच्चों, हम एक कविता का पाठ करते हैं। आप इस कविता को पढ़िए और सोचिए कि इस कविता में किसके बारे में बताया गया है। इस कविता को ध्यानपूर्वक पढ़ें और नीचे दिए गए, ए, नीचे दिए गए अभ्यास कार्य को पूरा करें। चलिए देखते हैं इसमें क्या दिया गया है। इसमें दिया गया है, तो बेटा इसमें पहला क्या दिया गया लाइन देखिए, तुमने क्या नहीं देखा, आग सी झ-, झलकती मैं पेड़ पौधे जीव जंतु सबको रात दिन झुलसाती हूँ मैं। तुमने क्या नहीं देखा है, बड़ी सी उमड़ी मैं रिमझिम रिमझिम बरसती मैं। नहीं मुझे पहचाना, धूल भरी आंधी मैं तिनके से उड़ाती मैं जाऊंगी सबको, कोहरे से घिर जाओगे, ठंड में सिकुड़ जाओगे। मैं क्या हूँ मौसम हर साल हर बार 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 आऊँगी। ठीक है, कहने का क्या मतलब है, देखिए पहली लाइन में यहाँ पर बात हो गई किसकी बेटा आपकी, पहली लाइन में बात हो गई यहाँ पर, आ, गर्मी की। दूसरी लाइन में बेटा आपकी बात किसकी हो गई यहाँ पर, पतझड़ की। और तीसरी लाइन में बरसात की। और चौथी बार में किसकी बात करी जा रही है, ठंड की। चलिए नीचे देखिए क्या दिया गया है। इस कविता में कौन-कौन से शब्द आपको कठिन लगे उन्हें लिखिए। जो शब्द आपको क्या लगे होंगे बेटा, कठिन लगे, उन्हें क्या करना है, लिखना है। ठीक है, जैसे क्या लग गया, झुलसती, ठीक है, ये शब्द आपको कठिन लगा होगा। ठीक है, रिमझिम ये आपको कठिन लग सकता है, बरसात आपको कठिन लग सकता है, तिनका कठिन लगता है बहुत से बच्चों को, कोहरे, ये शब्द भी आपको क्या लगता है बेटा, कठिन लग सकता है। तो इन शब्दों को आप क्या कर लोगे, अपनी कॉपी में लिख लोगे। ठीक है प्यारे बच्चों, तो इसे आप क्या कर लोगे, यहाँ पर नीचे लिख लोगे इसके अंदर। ठीक है, चलिए देखते हैं आगे क्या दिया गया है। आगे दिया गया है, इस कविता में किन ऋतुओं की बात हुई है उनके नाम लिखें। तो जो जो ऋतुओं की बात हुई है उनके नाम क्या करने हैं हमें यहाँ पर लिखना है। तो बेटा सबसे पहले किस ऋतु की बात हुई है, ग्रीष्म ऋतु।
ठीक, ग्रीष्म ऋतु के बाद किसकी बात हुई है? तो इसके बाद बेटा बात हुई है आपकी वर्षा ऋतु की। ठीक, और वर्षा ऋतु के बाद किसकी बात हुई है? इसके बाद बात हुई है बेटा शरद। ठीक, वर्षा हो गई, शरद हो गई। ठीक है, इसके बाद किसकी बात हुई है? हेमंत। और हेमंत और साथ ही साथ किसकी बात करी गई है? वसंत ऋतु की। तो ये चार पांच ऋतुएं हैं जिनके बारे में यहाँ पर आपके बात किया गया है। तो इन्हें आप अपनी कॉपी में क्या कर लेंगे, नोट डाउन कर लेंगे। इसके बाद देखिए क्या दिया गया, आपको कौन सा मौसम सबसे अच्छा लगता है उसके बारे में पांच वाक्य लिखें। तो चलिए इसका उत्तर जो है मैं आपको लिखकर दिखाता हूँ। तो प्यारे बच्चों इसका उत्तर लिख लीजिए। मेरा प्रिय मौसम वर्षा ऋतु है, क्योंकि वर्षा ऋतु में जब पहली बार वर्षा बारिश की बूंदें धरती पर पड़ती हैं तब सोंधी सोंधी सी खुशबू मन में आनंद का भाव उत्पन्न कर देती है। वर्षा ऋतु के आने से चारों ओर हरियाली छा जाती है और यह हमारे मन को आनंद से भर देता है, इसलिए मुझे यह मौसम पसंद है। चलिए देखते हैं अगला प्रश्न क्या है, उसे भी नोट डाउन कर लीजिए। तो बेटा आगे आपको क्या दिया गया प्रश्न, देखिए यहाँ पर दिया गया है कि अंग्रेज अंग्रेजी कैलेंडर के हिसाब से किस कौन सी ऋतु कब और कब तक होती है, इसके बारे में अपने परिवार से चर्चा करें। तो चलिए मैं जो है इसके बारे में आपको बता देता हूँ और फिर आप अपने परिवार से चर्चा कर लीजिएगा, साथ ही साथ कॉपी में भी लिख लीजिएगा। तो बच्चों आप लोग लिख लीजिए, ठीक है। शीत ऋतु जनवरी से फरवरी, वसंत ऋतु अप्रैल से मई, ग्रीष्म ग्रीष्म ऋतु आपकी मई से जून, ठीक है। इसके बाद लिखिए वर्षा ऋतु आपका जुलाई से अगस्त, ये लिखा है बेटा शरद ऋतु सितंबर से अक्टूबर, और हेमंत ऋतु कब से कब तक होती है, नवंबर से दिसंबर। चलिए देखते हैं अगला प्रश्न क्या है। तो प्यारे बच्चों आगे आपकी कार्य पत्रिका होती है हिम समाप्त। आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट कर कर बताना, वीडियो लाइक करना, चैनल सब्सक्राइब करना, ज़्यादा से ज़्यादा कॉन्टेस्ट में पार्टिसिपेट करना। धन्यवाद बच्चों।